आज कठोपनिषद की चौथी वल्ली का प्रारंभ करेंगे। कठोपनिषद की चतुर्थ वल्ली एक महत्वपूर्ण प्रश्न और उस प्रश्न के समाधान से प्रारंभ होती है। महत्वपूर्ण प्रश्न यह है कि सामान्य जन ऐसा क्यों महसूस करते हैं, ऐसा क्यों अनुभव करते हैं कि हम बाहर खींचे चले जा रहे हैं? जैसे योगी साधक व्यक्ति को तो लगता है कि वो अपने वश में है, लेकिन सामान्य व्यक्ति को लगता है कि जैसे बाहर से कोई उसे खींच रहा है, जैसे वो नहीं चाहते हुए भी बलात् देख रहा है। उसने सोचा था कि अभी मैं कुछ नहीं सुनूँगा, अभी मैं थोड़ी धारणा लगाऊँगा, अपने मन को एकाग्र करूँगा, अपने बारे में सोचूँगा। बैठा था इसलिए, लेकिन अभी तीन चार मिनट भी नहीं हुए आँख खोलने का मन कर रहा है। आँख बंद कर रखी है, भीतरी संसार उसे डरा रहा है, बाहरी संसार उसे खींच रहा है अपनी। ऐसा क्या है कि जो मुझे थोड़ी देर के लिए शांत, एकांत, एकाग्र नहीं रहने देता? कोई ना कोई शब्द मुझे खींच लेता है, सुन ही लूँ। आँख खोल करके न भी कुछ गतिविधियाँ करूँ तो आँख बंद किए किए ही मेरे कान बाहर की आवाजों को सुनने के लिए उधर दौड़ रहे हैं। ऐसा क्या है मेरी आँखें कुछ देखने के लिए दौड़ रही हैं? ऐसा क्या है कि कोई भी अच्छी गंध आते ही मन नासिका इंद्रिय से जुड़ जाता है और हम बाहर की इंद्रिय में, बाहर की जो गंध है उनमें खो जाते हैं। ऐसी क्यों है? ये ऐसी संरचना किस कारण से है? इसका उद्देश्य क्या है? क्योंकि श्लोक कहता है परांचिखानी व्यतृणत स्वयंभूः तस्मात् परांग पश्यति नान्तरात्मन कश्चित् धीरः प्रत्यक आत्मानमैक्षत आवृत्त चक्षुः अमृतत्वमिच्छन। यहाँ पर बाद वाली पंक्ति के प्रारंभ में एक शब्द है कश्चित धीरः। कोई धीर व्यक्ति ही प्रत्यक आत्मानम ऐक्षत, अपनी आत्मा को भीतर की तरफ से देख लेता है। यानी अभी जो हमारी दौड़ बाहर की ओर हो रही है, कोई धीर व्यक्ति, कोई अपने आप को नियंत्रण कर लेने वाला व्यक्ति, कोई धार्मिक व्यक्ति भीतर की तरफ देखता है, भीतर की ओर देखता है और आत्मानमैक्षत, वो अपनी आत्मा को देख लेता है। सामान्य व्यक्ति क्यों नहीं कर पाते ये? तो ऊपर इसका उत्तर दिया गया है, क्योंकि परांची खानी व्यतृणत स्वयंभू।
स्वयंभू परमेश्वर ने जब ये संसार बनाया और इस संसार के अंतर्गत शरीर बनाया तो व्यवस्था संसार और शरीर की ऐसी की कि दोनों आपस में अट्रैक्ट करते हैं एक दूसरे को। दोनों के बीच एक खिंचाव है, दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, दोनों एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, क्योंकि एक के बिना दूसरा बेकार है, एक के बिना दूसरे का कोई महत्व नहीं है। उदाहरण के रूप में अगर फेफड़े न हो, अगर इन फेफड़ों में हवा भरे भर करके हम जीवित रहें, श्वास लेने की क्रियाएँ ना हो, क्रिया प्रतिक्रिया ना हो, तो फिर इस वातावरण में फैली ऑक्सीजन का कारण क्या है, महत्व क्या रह गया, क्या मूल्य रह गया इसका? ये निर्मूल्य हो जाती है। ऐसे ही अगर सोचिए संसार में शरीर ना हो तो इस शरीर से भोगे जाने वाले भोग, फल, पौधे, वनस्पतियाँ, सब्जियाँ, पानी, अच्छे रूप रंग, इनका क्या मोल रह जाता है? ये सब बेमाने से हो जाते हैं, ये सब अपने आप में मूल्य विहीन हो जाते हैं, दो कौड़ी के नहीं रह जाते। तो बिना शरीर के ये संसार व्यर्थ है, इसका कोई महत्व नहीं है, कोई अस्तित्व नहीं है। और अगर हम संसार को हटा दें बीच से तो इस शरीर का कोई मोल नहीं रह जाता, क्योंकि इस शरीर में कुछ भी अगर मूल्यवान है वो इसलिए क्योंकि बाहर एक प्रकृति है, जिस प्रकृति ने इसे मूल्यवान बनाया हुआ है। ठीक वैसे ही जैसे हमारी जेब में, हमारे पर्स में रखा रिजर्व बैंक से प्रकाशित नोट, छपा नोट, तब तक महत्वपूर्ण है, मूल्यवान है, जब तक उससे खरीदे खरीदे जाने के लिए कुछ दुकान पर उपलब्ध है, बाजार में कुछ है। हम बाजार से थोड़ी देर के लिए सारे सामान हटा दें, ऐसी कल्पना करें, सारे सामान हटा दीजिए बाहर से, बाजार से, दुकानों से, उस एक छपे हुए कागज के टुकड़े का जिस पर गवर्नर के हस्ताक्षर हैं, क्या कोई मोल रह जाता है? नहीं, वो बेकार एक कागज का रद्दी का टुकड़ा मात्र रह जाता है। इसलिए महत्वपूर्ण केवल शरीर नहीं है, महत्वपूर्ण संसार भी है, और महत्वपूर्ण केवल संसार नहीं है, हमारा शरीर भी बहुत महत्वपूर्ण है। परांची खानी व्यतृणत स्वयंभू, स्वयंभू परमेश्वर ने इस संसार के भोगों को भोगने के लिए, इस संसार से लाभ उठाने के लिए चिखानी, चिखानी अर्थात हमारी इंद्रियाँ, मैं क्षमा कीजिए, खानी अर्थात इंद्रियाँ, परांची अर्थात बाहर की ओर देखने वाली, खानी अर्थात इंद्रिया, आँख, नाक, कान, त्वचा, जिह्वा, ये इंद्रियाँ, इनको हम ख कहते हैं, बहुवचन में खानी हो जाता है। जैसे फल एक वचन में होता है और बहुवचन में फलानी हो जाता है, फलम, फले, फलानी। ऐसे ही हमारी इंद्रिया एक हो तो उसको खम कहते हैं और बहुत सारी हो तो बहुवचन में खानी हो जाता है। कह रहे हैं परांची, ये सारी की सारी जो इंद्रियाँ हैं ये परांची हैं, बाहर की तरफ़ खुली हुई हैं। बाहर अर्थात संसार की ओर इनका मुख खुला हुआ है। किसने बनाया इनको ऐसा? तो कह रहे हैं स्वयंभू व्यतृणत, स्वयंभू परमेश्वर ने व्यतृणत इनको ऐसा बनाया है, इनको ऐसे रचा है। क्यों? कारण क्या है इसका? इसका कारण है क्योंकि अगर हमें संसार में जीना है तो हमें इस संसार से ही तो लेना पड़ेगा। अगर मेरा संसार जो कि प्रकृति से बना है, मैं चाहता हूँ कि वो आगे चलता रहे, तो उसके चलने के लिए जो पूरक सामग्री है वो यहीं से तो मिलेगी। यही से यूँ सोचिए कि आपने कोई मकान बनाया, मकान मिट्टी पानी से बनाया, अगर आप उस मकान को रिपेयर करना चाहते हैं तो मिट्टी चाहिए, मिट्टी से ही होगा। कोई भी वस्तु जिस मटेरियल से बनी है उसी मटेरियल से आगे उसकी मरम्मत भी होती है, वो चलती रहती है आगे। इसलिए जो हमारा संसार, हमारा शरीर संसार से बना है, उसी संसार से इसे सुख भी मिलेगा, उसी संसार से ये आगे अपने शरीर की आपूर्ति भी करेगा। अगर शरीर में जल की मात्रा कम है तो जल बाहर ही मिलेगा। शरीर में वायु की मात्रा प्रतिदिन हम हर क्षण जो श्वास ले रहे हैं वहाँ से पूर्ति हो जाती है। हमारे शरीर की हर एक आवश्यकता, हर एक आपूर्ति इसी संसार से होनी है और उसके रास्ते क्या हैं? हमारी इंद्रियाँ, कर्मेंद्रियाँ और ज्ञानेंद्रियाँ, यहाँ से आपूर्ति होती है। ये मार्ग हैं, ये रास्ते हैं। तो कहा परमेश्वर ने जब ये संसार बनाया और इंद्रियों को बाहर की ओर बनाया, बाहर की ओर खींचती हैं इंद्रियाँ, तो वो हमारे बुरे के लिए नहीं बनाया, अच्छे के लिए बनाया है। कारण यह है कि हम सब जो शारीरिक रूप से सुखी होंगे वो इसी के कारण होंगे। हमें एक बात बहुत अच्छे से समझ लेनी चाहिए कि हर व्यक्ति अध्यात्म का रस जन्म लेते ही नहीं ले सकता। अध्यात्म का रस इतना सरल नहीं है कि जन्म हुआ और बस डूब गए आनंद में, जन्म हुआ और ध्यान में बैठ गए, इतना सरल थोड़ा ही है। ये कार्य तो बहुत अधिक समझदारी वाले होते हैं।
किसी व्यक्ति ने जन्म लिया, बचपना है, क्या वो बचपन में ही इस संसार की हर चीज़ का महत्व मोल समझने लगता है? क्या वो माता पिता का महत्व समझने लगता है? नहीं समझता माता पिता का महत्व। वो नहीं समझता है अध्ययन का महत्व। इसीलिए तो सरकारें जब पाठ्यक्रम तैयार करती हैं तो अध्ययन में गूढ़ बातें नहीं रखती, पहले कुछ चित्र बनाती हैं। वो चित्र जो आकर्षक हैं। उन पुस्तकों में भी उनकी रचना भी ऐसी होती है कि आधे पृष्ठ से भी बहुत कम, चार पाँच पंक्तियाँ पढ़ने की होती है, बाकी सब पर चित्र बना हुआ होता है। उन्हें कुछ भी समझाना होता है तो एक चित्र दे दिया जाता है। कहानी भी पढ़ानी है तो कहानी से संबंधित एक चित्र सामने रख देते। कॉमिक इसी काम में आती है। चित्र चित्र के साथ उसका लिखा हुआ। छोटे बच्चे क्या करते हैं? उन चित्रों की ओर आकर्षित होते हैं। और बहाने से कि ये चित्र क्या में कह क्या रहा है, इस चित्र का पीछे कहानी क्या है, तो पढ़ भी लेते हैं साथ में। अगर वो चित्र ना होता तो बच्चे उतनी रुचि न लेते। अगर वो चित्र बनाए गए हैं, कोई पूछ सकता है कि एक पुस्तक के पृष्ठ का 80 प्रतिशत अंश क्यों खराब कर दिया गया, केवल 20 प्रतिशत अंश में ही कहानी लिखी है, बाकी तो केवल चित्र से भर दिया गया है। उत्तर बिल्कुल सरल सा है, क्योंकि एक बच्चे को ये अभी ज्ञात नहीं है, ये समझ नहीं है कि उसे कहानी पढ़नी है क्या। उसे तो चित्र दिखा तो जानने की जिज्ञासा वश उसने नीचे पढ़ लिया, अपनी तरफ़ से भी ये इच्छा ही नहीं थी। यानी कि जो बुद्धि ऋतंभरा में बदलती है, बुद्धि में जो एक समझ आती है जिसकी ऊपर चर्चा कर रहे थे, जिसे हम कह रहे थे कि रथ में एक सारथी होना आवश्यक है, उस सारथी के महत्व को सामान्य व्यक्ति समझ नहीं पाते। ऐसे में क्या करना चाहिए? तो उपनिषदकार कहते हैं कि देखो ये जो बुद्धि है ये सारथी की तरह है, पता नहीं कब जागरूक होगी, पता नहीं कब समझदार होंगे लोग। तब तक के लिए क्या यूँ ही छोड़ दें? तब तक के लिए क्या उनको अपने हाल पर छोड़ करके सोच लिया जाए कि जो होगा देखा जाएगा, जी लेंगे जैसे तैसे, पढ़ लेंगे जैसे तैसे? नहीं, इसके लिए फिर आकर्षण चाहिए होते हैं। इसीलिए तो परमेश्वर ने हमारे उदर में इतनी तीव्र भूख बनाई है। उस भूख का कारण यही है कि जब हमारे शरीर में भोजन की मांग हो तो हमारे शरीर में एक पीड़ा, एक कष्ट उत्पन्न हो, ताकि मैं भोजन की ओर दौड़ूं, भोजन को ढूंढूं और खाऊं। अगर वो भोजन न होता, वो भूख न होती, तो मैं अपने शरीर में आवश्यक तत्वों की आपूर्ति नहीं करता। जब हमें बुखार होता है, जब हमें शरीर में कोई रोग होता है, तो हमें कष्ट होता है बहुत अधिक। अच्छा, वो कष्ट क्यों हो रहा है? अगर शरीर में तापमान, या यूँ कहिए शरीर में कि कुछ तत्वों की कमी हो गई है और शरीर रोगों से लड़ रहा है, तो शरीर का तापमान बढ़ जाना चाहिए था। बस वो ऐसा क्यों होता है कि शरीर निढाल हो गया, गिर गया, चल नहीं पा रहा, समस्या हो रही है? वो समस्या आवश्यक है। अगर वो न होती तो क्या हम सच में अपनी चिकित्सा करने के लिए लालायित होते?
क्या हम चिकित्सा करने के लिए दौड़े दौड़े डर करके डॉक्टर के पास जाते? नहीं, हम सोचते अच्छा थोड़ी सी गर्मी ही तो बढ़ी है ना शरीर की, कोई बात नहीं, झेल लेंगे, अभी जो कार्य कर रहे हैं उसको करते रहें। अगर कष्ट नहीं होता तो हम तो औषधि भी नहीं लेते। हम गिर गए, चोट लग गई, चोट लग गई तो दर्द होना आवश्यक था क्या? चोट लग गई, दिखाई दे गई, घाव है, पट्टी करा लेते। लेकिन मनुष्य इतना समझदार कहाँ है, वो छोड़ देता, वो टाल देता, कष्ट नहीं हो रहा है ना, कोई बात नहीं, चलता रहेगा। कुछ दिनों बाद घाव सड़ जाता और बढ़ जाता और हमें लेने के देने पड़ जाते। परमेश्वर ने सुंदर व्यवस्था की है कि जब भी कोई ऐसी बात होती है जो मेरे जीवन के लिए खतरा है, वहाँ कष्ट होना शुरू हो जाता है। कष्ट इस बात का द्योतक है कुछ गड़बड़ है, ठीक कीजिए। कष्ट एक अलार्म की तरह है, आग लगी है कहीं, बुझाइए उसे। अलार्म जो कि कानों में चुभता है उसे लगाया इसलिए नहीं जाता कि हमें दुख हो, उसे लगाया जाता है हम सचेत हो जाएँ, तुरंत समस्या का समाधान कर लें। इसीलिए परमेश्वर ने हमारी इंद्रियों के रास्तों को बाहर की ओर खोला हुआ है। आँख बाहर देखती हैं, कान बाहर सुनता है, नासिका बाहर की गंध को सूंघती है। वो इसलिए नहीं बनाया कि हम एकाग्र न हो पाए, हम इस संसार में बह जाएँ। वो परमेश्वर ने इसलिए बनाया ताकि हम लोग अपने शरीर को चलाए रखने के लिए आवश्यक तत्वों को लें, ताकि हम जाने संसार को आँख नाक कान से, सुने दुनिया को, ताकि हम सुरक्षित रहें, कुछ जान पाए। परमेश्वर ने, स्वयंभू ने परांची बाहर की ओर खानी हमारी इंद्रियों को व्यतृणत बना दिया है। अब करना क्या है? करना यह है कि जैसे एक बच्चे को शुरू शुरू में मीठी गोली के नाम पर कड़वी गोली खिला दी जाती है और वो स्वस्थ हो जाता है, करना यह है कि अब उस बालक को समझ रख लानी है अपने भीतर। कोई बात नहीं, गोली कड़वी है ना, पर खाएँगे, क्योंकि हमें रोग से दूरी बनानी है, रोग को अपने से दूर करना है, खाएँगे कड़वी गोली। ये कड़वी गोली खा लेने के का जो सामर्थ्य है, जो समझ है, वो हमें पैदा करनी है, बस करना इतना सा है। तो कह रहे हैं परांची खानी व्यतृणत स्वयंभू परमेश्वर ने, परमेश्वर ने क्योंकि इंद्रियाँ बाहर की ओर बनाई हैं, तस्मात इसी कारण से परांग पश्यति, मनुष्य बाहर देखता है। हम सब बाहर देखते हैं, हम सब भीतर नहीं देख पाते। तस्मात परांग पश्यति, बाहर की ओर ही देखते हैं, बाहर की ओर ही सुनते हैं। न अंतरात्मन, अपनी भीतरी आत्मा में कभी नहीं देख पाते।
इन इंद्रियों को रोक करके स्वयं को नहीं जान पाते, जबकि मेरे निकट सबसे अधिक निकट कोई है तो वो है मैं स्वयं। मेरे निकट मुझसे अधिक तो कोई और नहीं होगा ना, मैं स्वयं हूँ। लेकिन समस्या यह है कि मैं स्वयं को ही नहीं जानता। जिस, जो मैं जिससे सबसे अधिक परिचित हूँ, मैं कभी उसके पास बैठा ही नहीं, उसे देखा ही नहीं, उससे मिला ही नहीं, उससे जान पहचान ही नहीं बनाई। यही तो समस्या है आजकल के शहरी वातावरण में, जिस तरह से एक पड़ोसी को दूसरा पड़ोसी नहीं जानता। हाँ, बाकियों को जान लेंगे, दूसरे शहर में कौन रहता है क्योंकि उससे फेसबुक पर मित्रता हुई है, उसे हम जानते हैं। हमें पता है कि अमुक शहर में इतनी दो चार सौ पांच सौ किलोमीटर दूर, हजार किलोमीटर दूर उस शहर में, उस नगर में क्या घटना घट गई, उसमें कौन व्यक्ति है, कौन कौन ठेले पे अच्छा सामान बना रहा है, उसकी मार्केटिंग हो रही है और सबको पता है। एक महिला जिसे पैसे की आवश्यकता है, सोशल मीडिया पर लोग उसके लिए मांग कर रहे हैं, हमें पता है, हम भेज रहे हैं ऑनलाइन पैसे। लेकिन मेरे निकट का व्यक्ति, मेरे पास का व्यक्ति, मेरा अपना व्यक्ति, क्या उसकी मुझे खबर है? क्या उसकी मुझे समझ है? उसे क्या आवश्यकता है, क्या ये मुझे पता है? अरे मेरे अपने उद्देश्यों के लिए काम करने वाला व्यक्ति, क्या मैं उसके लिए तैयार हूँ कुछ करने के लिए? हमें अपने निकट का नहीं पता, हमें अपने पड़ोसी का नहीं पता, हमें अपनी माँ, हमें अपने पिता की समस्याओं का उतना पत, नहीं पता है, हमें पूरी दुनिया का पता है। न अंतरात्मा अपने अपनी जानकारी नहीं है, बाकी पूरे संसार की जानकारी बटोर रहे हैं हम। परांग पश्यति न अंतरात्मा। सही भी है, दुनिया को देखना आवश्यक है। बिना दुनिया देखे, बिना दुनिया को समझे दुनिया की समझ नहीं होगी। और जब तक इस दुनिया की समझ नहीं होगी तब तक जानकारी में, ज्ञान में रुचि कैसे बढ़ेगी? भाई मूल रूप में आप ये समझिए ना कि हमें परमेश्वर तक पहुँचना है, तो परमेश्वर तक क्या बस में बैठ करके पहुँचेंगे, गाड़ी में बैठ करके पहुँचेंगे क्या? नहीं, परमेश्वर तक हम जाएँगे अपनी आत्मा से उसे अनुभव करने के आधार पर। भाई जानकारी के आधार पर पहुँचेंगे ना, एक के बाद एक, पहले ये जानेंगे, फिर ये जानेंगे, फिर ये जानेंगे। जैसे किसी व्यक्ति को कोई बड़ा कोर्स करना है, किसी को इंजीनियरिंग करनी है, किसी को एमबीबीएस करना है, किसी को एलएलबी करनी है, किसी व्यक्ति को कोई और सिविल सर्विस की परीक्षा देनी है, तो उसे अपने क्षेत्र में टॉप पर पहुँचना है।
लेकिन वहाँ तक पहुँचने की जो जानकारी है उसकी शुरुआत कहाँ से होगी? उसकी शुरुआत, उसका प्रारंभ होगा यही छोटी छोटी कथाओं से जिसमें चित्र बहुत अधिक बने हुए होते हैं। इसी प्रकार से हमें परमेश्वर तक पहुँचना है, हमें अपनी आत्मा को जानना है, परमात्मा को जानना है। प्रारंभ कहाँ से होगा कि भाई जानकारी के प्रति लगाव तो हो, जानकारी के प्रति रुचि तो पैदा हो पहले हम में। बस उसी जानकारी के प्रति रुचि पैदा करने का काम ये इंद्रियाँ करती हैं। वो है ना, जिसकी रचना इतनी सुंदर वो कितना सुंदर होगा। अच्छा, जिस व्यक्ति ने रचनाएँ ही नहीं देखी, जिस व्यक्ति ने खिलते फूल नहीं देखे, पहाड़ नहीं देखे, नदियाँ नहीं देखी, पेड़ पौधे नहीं देखे, वह व्यक्ति क्या परमेश्वर की कल्पना कर पाएगा? क्या उसे परमेश्वर को अनुभव करने की तीव्रता, तीव्र इच्छा उत्पन्न होगी उसके मन में कभी? नहीं। अरे उसको एक डेमो तो देना पड़ेगा ना। ये संसार एक डेमो है जिसकी रचना इतनी सुंदर, जिस परमेश्वर ने इतना सुंदर जगत बनाया है, सोचो वो कितना सुंदर होगा। ऐसे परमात्मा को देखने के लिए, उसे समझने के लिए लालसा मन में कब पैदा होगी? दुनिया को देख करके। तो इसलिए कह रहे हैं, इसीलिए परमेश्वर ने बाहर की ओर इंद्रियों का मुख खोला हुआ है, छोटे बच्चों की तरह कहानियाँ सुनाने के लिए। देखो दुनिया को आँख खोल करके जल्दी दिख जाएगा, रंग भी जल्दी समझ में आएँगे। बस इसकी गहराई में जाना शुरू कर दीजिए, धीरे धीरे एक एक क्लास आगे बढ़ते जाइए, एक एक कक्षा का अगला वाला पाठ्यक्रम पढ़ने का प्रयास कीजिए। संसार देख लिया, संसार में कितना सुख है, कितना लाभ है, कितना सुंदरता है, वो भी देख ली। अब ये सुंदरता किसने बनाई? अब अगला प्रश्न यहाँ से हमारा प्रारंभ हो जाना चाहिए, जो कि कई बार नहीं हो पाता। कह रहे हैं कौन कर पाता है इस कार्य को? कश्चित धीरः। कोई कक्षा पाँच पढ़ करके घर बैठ जाता है, कोई कक्षा दस पढ़ करके घर बैठ जाता है, कोई प्लस टू तक चला जाता है, कोई व्यक्ति ग्रेजुएशन कर लेता है, कोई पोस्ट ग्रेजुएशन कर लेता है, लेकिन अपने क्षेत्र के बिल्कुल सर्वोच्च पद पर जाना। अरे अगर विज्ञान में रुचि है तो भाई कोई शोध करो, वैज्ञानिक बनो, कुछ नया आविष्कार करो, यह है उसका सबसे उच्च शिखर। अगर आपकी समाज में रुचि है, समाज की नियम व्यवस्थाओं में रुचि है, तो करिए यूपीएससी क्लियर, ये उसका उच्च शिखर है। अगर आपको दार्शनिक चीजों में रुचि है, सोच विचार करने में रुचि है, तो कीजिए ना शोध, पीएचडी। आपका कार्य क्षेत्र, आप अपने कार्य क्षेत्र के सबसे सर्वोच्च स्थान पर पहुँच जाएँगे, सर्व सबसे ऊँचे स्थान पर। ऐसे ही किसी भी विषय को पढ़ रहे हैं तो सर्वोच्च स्थान तक जाने की इच्छा तो होती होगी, सब में होती है, लेकिन मैंने कहा ना, कोई यहाँ तक रुक जाता है, कोई प्लस टू तक रुकता है, कोई हाई स्कूल तक रुकता है, कोई जो है स्नातक, कोई परास्नातक, यहाँ तक रुक जाते हैं। अपने विषय में सर्वोच्च पद पर कोई कोई जा पाता है। उदाहरण तो समझ में आ ही रहा होगा। हम सोच रहे होंगे कि हम बहुत बुद्धिमान हैं, हम तो ऐसे नहीं करते जैसे ये उदाहरण दिया जा रहा है छोटे बच्चों की तरह कि हमें भी अभी चित्रों वाली किताब चाहिए, हम भी भूल जाते हैं हमें पढ़ना है और ये चित्र तो केवल दिखाने के लिए। हाँ, हम भूल जाते हैं आज भी, जबकि शिक्षा का बोलबाला है, हर व्यक्ति पढ़ रहा है, जिसे नौकरी नहीं भी करनी, जिसे आ, सेवा नहीं भी देनी, जिसे कुछ उससे काम भी नहीं, वो भी पढ़ रहा है, डिग्री तो मिले कम से कम। लेकिन अपने विषय में सर्वोच्च पद कुछ ही लोग पापा प्राप्त करते हैं, कुछ लोग, केवल कुछ लोग। शोध तक जाना या फिर कोई रिसर्च करना या फिर कोई आविष्कार करना या फिर संचालन करना समाज का, कौन कौन कर पाते हैं? बहुत मुश्किल होता है। और अगर इच्छा भी हो, समझ भी हो कि हाँ जाना है, तो भी आड़े कितनी चीजें आती हैं। हमारा आलस जो हमें पढ़ने नहीं देता, हमें जो संसार की चीजें, जो आलस, जो जो भोग विलास खींचते रहते हैं, वो हमें तैयारी नहीं करने देते इसकी, वो हमें उच्च श्रेणी तक नहीं जा पर जाने देते। तो हमारा आलस, हमारा प्रमाद, हमारे न पढ़ने की इच्छा, हमारे कुछ न आगे बढ़ने के लिए जो हमें दुनिया के भोग विलास खींचते हैं, वो वो सारे के सारे हमें अपने लक्ष्य से दूर खींच रहे होते हैं, दूर कर रहे होते हैं। हर व्यक्ति सर्वोच्च नहीं जा पाता। क्यों? कश्चित धीरः। ये उदाहरण जैसे वहाँ बिल्कुल सटीक है, ठीक वैसा ही यहाँ है। हर व्यक्ति समझ तो सबको आ जाता है, एक कवि को भी समझ में आ गया ना कि जिस जिसकी जिसकी रचना इतनी सुंदर, वो कितना सुंदर होगा, हमें नहीं समझ में आया क्या? आ गया। गाँव में रहने वाले गाँव देहात के एक सामान्य व्यक्ति जिसे हम कहते हैं अनपढ़ है, लेकिन उसे तक ये समझ में आ रहा है कि परमेश्वर को जानना सबसे आवश्यक है। शहर में रहने वाले व्यक्ति को भी पता है आवश्यक है, लेकिन जितनों को पता है, जितनों को भी, संख्या कम हो सकती है, उनमें से कितने हैं जो परमेश्वर तक पहुँच पाते हैं? ठीक वैसे ही जैसे कितने हैं जो कोई आविष्कार कर पाते हैं, कोई नया रिसर्च कर पाते हैं, नहीं होते, नाम मात्र के। कश्चित धीरः, कोई एक धीर व्यक्ति, अपने आप को नियंत्रित रखने वाला व्यक्ति, कश्चित धीरः प्रत्यगात्मानमैक्षत। कोई व्यक्ति इन बाहर के खेल खिलौनों से भीतर की ओर प्रवेश करता है। प्रत्यगात्मानम, प्रत्यक अर्थात प्रति कहते हैं उल्टे को, जैसे क्रिया प्रतिक्रिया, क्रिया की उल्टी क्रिया प्रतिक्रिया कहलाती है।
जब हम कोई कर्म करते हैं, उसका फल मिलता है, उसको प्रतिफल बोलते हैं, क्योंकि वो प्रतिक्रिया स्वरूप मिलता है। ऐसे ही प्रत्यक प्रत्यक, प्रति अख, यानी कि इंद्रियों से भीतर की ओर, आत्मानम, अपनी आत्मा को, स्वयं को ऐक्षत देखता है, समझता है। कोई व्यक्ति अपने आप को देख लेता है, परमेश्वर को देख लेता है, लेकिन कब? आवृत्त चक्षु हो। चक्षु अर्थात आँख। आँख इंद्रियों का, विशेषकर कर्मेंद्रियों का उपलक्षण है। उपलक्षण मतलब उदाहरण है। आँख हमारी पाँचों की पाँचों इंद्रियों में प्रमुख इंद्रिय है, इसलिए उस एक इंद्रिय का नाम लेकर के कहा कि वैसे भी जो चक्षु शब्द है वो चक्षु केवल आँख के लिए प्रयोग नहीं होता है, वो पाँचों इंद्रियों के लिए प्रयोग होता है। अक्ष, चक्षु, ये दोनों पाँचों इंद्रियों के लिए प्रयोग होते हैं, आँख के लिए भी प्रयोग होते हैं। उदाहरण के तौर पे जैसे प्राण है, प्राण शब्द किसके लिए प्रयोग होता है? जो हम श्वास ले रहे हैं। कई शास्त्रों में जो श्वास छोड़ रहे हैं उसको भी प्राण कहा जाता है, लेकिन प्राण, अपान, व्यान, उदान, समान, इन्हें भी तो प्राण कहा जाता है, इन पाँचों को। आने जाने वाला श्वास दरअसल प्रतिनिधि है, मुख्य है, इसलिए उसका नाम भी प्राण है। इसलिए हमारी सारी इंद्रियाँ चक्षु कहलाती हैं। बस उनका जो मुखिया है वो आँख है, ये वाली आँख, पर नाम सबका चक्षु है। तो कहा कोई कोई धीर व्यक्ति अपनी आत्मा को देख लेता है, लेकिन कब? आवृत्त चक्षु, इन इंद्रियों पर पर्दा डाल करके, आवृत्त करके, ढक करके, इन पर पर्दा डालना बहुत आवश्यक है प्रारंभ में। ये हिम्मत हम नहीं जुटा पाते। जो व्यक्ति ध्यान नहीं करते या जो व्यक्ति संध्या के लिए थोड़ा आँख बंद करके नहीं बैठते, जिन्हें अपनी आँखों को बंद करना पसंद नहीं है, अच्छा नहीं लगता, जो इतनी हिम्मत नहीं जुटा पाए कि एक बार पर्दा तो डाला जाए इस पर, डर लगता है उन्हें अंदर से, कैसे रहेंगे दुनिया के बिना, कैसे रहेंगे संसार के बिना। अच्छा भी लग रहा होता है, लेकिन अच्छे के साथ साथ वो कष्ट भी अनुभव कर रहे होते हैं। जैसे दौड़ने वाले व्यक्ति को लगता है वो दौड़ रहा है तो शरीर खुल रहा है, शरीर खुल रहा है तो अच्छा लग रहा है, लेकिन दौड़ रहा है तो आलस भी आ रहा है, मन में आ रहा है अरे बैठ ही जाता हूँ, थोड़ी बहुत देर दौड़ करके फिर वो बैठ जाता। अच्छा लग रहा था उसको, सौ प्रतिशत व्यायाम करने वाले को सदैव अच्छा लगेगा, आपके हार्मोन्स रिलीज होते हैं जो आपको सुख देते हैं, तो व्यायाम करके अच्छा तो लगेगा, लेकिन आलस भी तो साथ साथ दौड़ रहा है ना, वो तो कह रहा है रुको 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 बैठो।
इसलिए उपनिषद कहती है कि आवृत चक्षु, आँखों को ढकना पड़ेगा, अर्थात इंद्रियों पर पर्दा डालना पड़ेगा, आँखें बंद करनी पड़ेंगी, कानों को मानसिक रूप से बंद करना पड़ेगा, अपनी नाक, त्वचा, इन सबको मानसिक रूप से इन पर लगाम लगानी पड़ेगी, इन पर पर्दा लगाना पड़ेगा। कश्चित धीर, हम उन कुछ लोगों में से एक बनना चाहेंगे, हम उन कुछ लोगों में से एक बन जाएँगे जिन लोगों ने अपनी इंद्रियों को रोक करके, उनको आवृन, आवृत्त करके, उन पर कपड़ा डाल करके, बाहर से रोक करके और अमृतत्वमिच्छन, अमृत, अमृतत्व को प्राप्त करने का प्रयास किया है। अमृत को प्राप्त करने की इच्छा की है कि मुझे अमरता चाहिए।
आ गए क्या?
अमरता कैसे मिलेगी? इंद्रियों से नहीं मिलेगी। इंद्रियों को तो आप चम्मच समझ लीजिए, जिस चम्मच में भोजन रखकर हम मुख तक पहुंचाते हैं, बस इसके बाद उस चम्मच का काम खत्म, वो चली जाती है सिंक में, धुलेगी फिर नहीं हो जाएगी, फिर नई प्लेट में जाकर के रखी जाएगी। ऐसे ही ये जो इंद्रियाँ हैं, ये तो चम्मच की तरह समझ लीजिए, इनका काम है संसार में रस चखाना, और फिर जिस परमेश्वर ने संसार बनाया है उस परमेश्वर तक पहुँचने के लिए लालायित करवाना, ये इनका काम है। जैसे चम्मच का काम है मुँह तक भोजन ले जाना, बस चखा दिया, अब मुँह अपने आप चलाएगा, उस भोजन को चबाएगा, बड़ा आनंद आएगा। अब इस चम्मच का क्या करें? सिंक में जाओ, धुलेगी। अब ये हमारी इंद्रियाँ जब हमसे छूट जाएँगी, फिर से मूल प्रकृति में मिल जाएँगी और नई इंद्रिय बन करके फिर किसी को मिल जाएँगी। इतना सा काम है अमृतत्व इच्छन। तो कह रहे हैं जो व्यक्ति अमृत को चाहता है, अमृतत्व को अर्थात अमरता को चाहता है, वो व्यक्ति सबसे पहले आवृत्त चक्षु, इंद्रियों पर पर्दा डालता है, इन्हें बंद करता है। हमेशा सदैव के लिए नहीं, पर कुछ समय के लिए अवश्य, जब तक वो ध्यान में बैठा है तब तक वो उस पर पर्दा डाल के ढक देता है। और फिर प्रत्यक आत्मानम ऐक्षत, अपनी आत्मा को देखता है, देखने का प्रयास करता है। कब? जबकि वो धीर होता है, धैर्यशाली होता है, क्योंकि इंद्रियाँ बाहर की ओर खींच रही हैं तो ऐसे में मुझे अपने आप को रोकना पड़ेगा। ठीक वैसे ही जैसे झगड़े में अंदर मन कह रहा होता सुना दूँ, बोल दूँ, और वो बोलने के लिए वाक्य तैयार भी कर लेता है और मन मन में बोल भी देता है, लेकिन फिर कोई कोई धीर होता है जो संभालता है अपने आप को, नहीं मन तुम गलत हो, ऐसा नहीं कहना है, यह वाक्य गलत है, यह व्यवहार गलत है। धीर व्यक्ति रोक लेता है। ऐसे ही हम सबको भी मन में आएगा संसार की तरफ दौड़ूं, जब ध्यान करने बैठेंगे मन में आएगा उधर चलूं, पर धीर रोकना है अपने आप।
ऐसी इंद्रियों से जिनका मुख बाहर की ओर खुला हुआ है, जो परांची है, बाहर की तरफ़ देखती है। और इसी को समझाते हुए आगे कह रहे हैं, पराचह कामान अनुयंती बालाः मृत्योर्यंती विततस्य पाशम अथ धीराः अमृतत्वं विदित्वा ध्रुवम अध्रुवेष्विह न प्रार्थयन्ते। कहते हैं कि ये जो काम करते हैं कि बाहर की तरफ़ ही केवल अपनी इच्छाएँ बनाए रखते हैं, पराचह कामान अनुयंती बाला, अरे बाहर की कामनाओं को तो बच्चे लोग पसंद करते हैं, छोटे बच्चों की इच्छाएँ होती हैं। पराचह कामान अर्थात बाहर की ओर जितनी भी कामान कामनाएँ हैं उनको अनुयंती, अनु अनु माने पीछे पीछे और यंती माने चलते हैं। बालक छोटे छोटे बच्चे बाहर की कामनाओं के अनुयंती पीछे पीछे जा रहे हैं, वो जहाँ ले जा रही हैं उधर जा रहे हैं। उन्हें कोई खिलौना दिख जाए वो खिलौने के पीछे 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 चलते रहते हैं, जो वो खिलौना करवाता है वो करते रहते हैं। कह रहे हैं ये बच्चों के काम हैं कि जो बाहरी इच्छाओं के पीछे पीछे जाते हैं, बुद्धिमानों के काम नहीं है ये। पराचह कामान अनुयंती बाला, और वे क्या करते हैं, ते मृत्यो यंती विततस्य पाशम, और ऐसा करते करते वे मृत्यु के पाश में बंध जाते हैं। यानी जब कोई बालक खिलौने को देखकर उसके पीछे पीछे चल पड़ता है, उसे समझ नहीं आता कि वो अपनी माँ से दूर होता जा रहा है। उसकी सबसे हितैषी, बड़ी हितैषी, उसके जीवन को सफल करने वाली उसके बिल्कुल निकट है उसकी माँ, लेकिन वो अपनी माँ को न देख करके, क्योंकि थोड़ी देर के लिए पेट भर गया, वो खिलौने के पीछे पीछे चल पड़ता है। उसे समझ में भी नहीं आता कि जितनी दूर तुम माँ से जा रहे हो खतरा उतना बढ़ता जा रहा है। हो सकता है कोई जानवर हो, कोई प्राणी हो, कोई कष्ट पहुँचा दे, कुछ भी हो सकता है। हो सकता है कि गिर जाओ कहीं पर जाकर के, छोटे बच्चे गिर जाते हैं और वो गिरते हैं, खिलौने के पीछे पीछे जाते हैं और फिसल पड़ते हैं, खिलौने के पीछे पीछे जाते हैं, दुर्घटना हो जाती है, क्योंकि माँ से दूर चले गए। तो कह रहे हैं बालाह, जो बालक लोग होते हैं वो मृत्यु हो यंती, वो दरअसल कामनाओं के पीछे नहीं जा रहे, वो मृत्यु हो यंती, कोई ना कोई दुर्घटना के पीछे जा रहे हैं। विततस्य पाशम, जो मृत्यु ने पाश वितत फैला रखे हैं, चारों ओर फैला रखे हैं, चारों ओर फैली हुई मृत्यु के पाशम अर्थात बंधन को यंती, वो पा जाते हैं, उनको वो बंधन में जाके गिर जाते हैं। जैसे तोतों की कथाएँ आती हैं कि जिसने तोते पाल रखे थे, कबूतर पाल रखे थे, उस व्यक्ति को कहीं जाना था, उसे लगा कि कोई बहेली आएगा और इन्हें तो पकड़ करके ले जाएगा, तो उसने अपने तोतों को रटाना प्रारंभ किया कि देखो शिकारी आएगा, जाल बिछाएगा, तुम्हें फंसाएगा, दाना डालेगा, तुम्हें फंसाएगा, फंसना मत। वो कहते हैं याद कर लो, याद कर लो, मैं दो दिन के लिए जा रहा हूँ और दो दिन में ही तुम्हें कोई ना कोई पकड़ करके ले जाएगा। तोतों ने कहा ऐसे कैसे पकड़ करके ले जाएगा, हमें तो सब याद हो जाता है, जो आप कहते हो तुरंत याद हो जाता है। तो बोलो ठीक है बताओ मैंने क्या कहा। कि आपने कहा शिकारी आएगा, जाल बिछाएगा, दाना डालेगा, तुम्हें फंसाएगा, फंसना मत। तो हो गया याद। लगा कि ये तो बिल्कुल समझदार है, हो गया याद। जैसे ही बाहर गया व्यक्ति, फंसाने वाले बहेली आए, शिकारी आया, उसने जाल बिछाया, दाना डाला, सारे के सारे तोते बैठ गए वहीं जाल के ऊपर जाकर के। व्यक्ति वापस आता है, देखता है मेरे सारे के सारे तोते जाल में फंसे हुए हैं और शिकारी बस जाल समेटने ही वाला है। उसने आया, आकर के सबको बचाने लगा और पूछा कि मूर्खों, मैंने तुम्हें कहा था मत फंसना, मैंने तुम्हें कहा था कि शिकारी आएगा फंसाने के लिए, तुम सब फंसे बैठे हो, तुम कह रहे याद हो गया, तुम्हें कुछ भी याद नहीं हुआ। तोते कहते हैं क्या बात कर रहे हो, याद नहीं हुआ, अभी बिल्कुल याद है, उसी रिदम पर याद है, एक एक शब्द याद है, एक एक अक्षर याद है। बताएँ, सुनाएँ, क्या क्या कहा था आपने? आपने कहा था शिकारी आएगा, जाल बिछाएगा, दाना डालेगा, तुम्हें फंसाएगा, फंसना मत। देखो याद है एकदम परफेक्ट। अरे बोले इस याद करने से होगा क्या, इस याद करने को व्यवहार में लाओ ना। ठीक वैसे ही हमारी स्थिति है, <clears throat> हम भी बच्चों जैसे काम करते रहते हैं, हम पीछे पीछे चल जाते हैं किसके? भोगों के। जो भोग हमें मृत्यु तक ले जाकर के डाल देते हैं, फंसा देते हैं, जाल में फंसा देते हैं, और कहते यही रहते हैं भोगों में नहीं फंसना चाहिए, नहीं फंसना चाहिए, नहीं फंसना चाहिए, और सब उसी में फंसे हुए हैं, सब वही कर रहे हैं छोटे बच्चों की तरह, कब तोतों की तरह रटन लगा रखी है। कह रहे नहीं, अथ धीराः अमृतत्वम विदित्वा, हमें धीर बनना पड़ेगा। धीर का मतलब ही है रोकना अपने आप, धैर्य, धीर धारण करना, रोकना, कंट्रोल करना। दाना दिख रहा है, मत जाइए, रोकिए अपने आप को, सोचिए क्यों डाला होगा, किसने डाला होगा, कहां से आया ये फसल, तो यहां कोई खड़ी नहीं है। ऐसे ही सोचिए ना, जो इतने भोग विलास है, क्या मिल जाएगा इसमें, इतने से हो क्या जाएगा। अच्छा, अगर इसी धन को मैं किसी की सहायता करने में लगाऊं तो कितना आनंद आए। व्यर्थ के प-, मैं अभी देख रहा था, एक व्यक्ति ने घर बनाया हुआ है, एक चित्र था, घर बनाया हुआ है, उसमें एसी लगी हुई है, और भले आदमी ने एसी को ढक रखा है। कैसे? वो एक सुनहरे रंग से उस ऊपर से पेंट करवा करके और एक उसका आवरण बनाया हुआ है। अच्छा, फिर भी ना एसी वाली जगह तो उभरी उभरी दिखाई देगी ना, तो उसमें कैप्शन बड़ा सुंदर लिखा हुआ था, बोले सच में कुछ लोगों को नहीं समझ में आता कि वो अपने पैसों का क्या करें, सच में नहीं समझ में आता, लोग कंफ्यूज हैं क्या करें पैसों का। अरे पैसों के बहुत काम है, लोगों को बहुत सहायता की आवश्यकता है, दीजिए ना, आपको अंदर से प्रसन्नता होगी, सामने वाले व्यक्ति को शुभकामनाएँ आप तक पहुंचेंगी। इसलिए कह रहे हैं धीरा, रोकिए अपने आप को, जो मन कर रहा है कर लूं ना, तब जाकर के अमृतत्वम विदित्वा, हम अमृतत्व को जानेंगे समझेंगे। और जो धीर लोग होते हैं वो ध्रुवम अध्रुवेष्विह न प्रार्थयन्ते, वे अध्रुवेशु नश्वर वस्तुओं में ध्रुवम अमृत को कभी नहीं खोजते, अमृत की चाह कभी नहीं करते, न प्रार्थयन्ते, वे कभी प्रार्थना नहीं करते कि जो वस्तुएँ नश्वर हैं, जो भोग विलास आज हैं कल नहीं रहेंगे, उनसे मुझे कुछ स्थायी सुख मिल जाए, ऐसा वे न प्रार्थयन्ते, कामना ही नहीं करते कभी। कौन? धीर लोग। बालक लोग करते हैं ये कामनाएँ कि मुझे यहाँ से सुख मिल जाएगा, यहाँ से मिल जाएगा, जबकि मिलता कहीं से नहीं। ध्रुवम अध्रुवेशु इह न प्रार्थयन्ते, बुद्धिमान लोग कभी नश्वर चीजों से, आज हैं कल नहीं है, ऐसी वस्तुओं में कभी स्थायी सुख नहीं ढूंढते। जो ढूंढते हैं वे नादान हैं, वे बाल बुद्धि हैं, उन्हें बाल बुद्धि से बाहर निकलना है, बचपने को छोड़ना है और थोड़ा सा अपने संसार को चारों ओर देखना है, उसकी वास्तविकता समझनी है। कक्षा को यहीं विराम देते हैं।